भारत व वेस्ट इंडीज बड़ी सीरीज खेलने के लिए तयार है दोनों देसों के बीच 12 जुलाई से दो मैचों के टेस्ट सीरीज सुरू होनी है इसके बाद 3 वंडे 5 टी 20 मुकाबले खेले जाएंगे दो टी 20 मैच अमेरिका में होने है हाला कि वेस्ट इंडीज का हालिया परदरसन कुछ खास नहीं रहा टीम अभी जिंबावे में वंडे वर्ल्ड कप का क्वालिफायर खेल रही है लेकिन उसका परदरसन यहां बेहत खराब रहा टीम जिंबावे निदरलैंड और फिर स्कॉटलैंड से हार कर वर्ल्ड कप से बाहर हो गई वेस्ट इंडीज ने इंटरनाशनल क्रिकेट में सारे 500 से अधिक विकेट चटका चुके हैं क्रिकेट वेस्ट इंडीज ने तेज गेंदबाज अलजारी जोसफ और और राउंडर को वापस बुलाने का फैसला किया है वेस्ट इंडीज के चीफ सेलेक्टर डेसमन हैंस ने बताया कि जैसन टीम क्वालिफायर के एक मैच में आज ओमान से मुकाबला खेल रही है दोनों ही टीमें वैसे बाहर हो चुकी है 31 साल के और जैसन होल्डर की बात करें तो वे दोनों फॉर्मिट में 100 से अधिक विकेट ले चुके हैं वहीं होल्डर ने 149 वंडे में 169 विकेट तो T20 में 33 विकेट अपने नाम की हैं वे वंडे में 2237 तो T20 में 398 रन बहना चुके हैं 26 साल के तेज गिंदवाज अलजारी जोसफ के रिकॉर्ड की बात करें तो उन्होंने 28 टेस्ट में 84 विकेट लिये हैं ऐसे में इन दोनों का परदर्शन बेहत ही अहम रहने वाला है तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो कर पसंद रहते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसे ही क्रिकेट रेटेट वीडियो के लिए